अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी प्यारी सहेलियों को मेरा प्यार भरा सलाम और मेरी नए आने वाली सहेलियों को खुश आमदीद। मेरे जितने भी नए आने वाली सहेलियाँ उन सबका बहुत बहुत शुक्रिया और जो पुरानी है उनका तो शुक्रिया शुक्रिया। तो 14 अगस्त तो गुजर गई, लेकिन आज है 15 अगस्त, तो आप सबको दिल की गहराइयों से 15 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। और बस अल्लाह ताला हमारे दोनों मुल्कों में जो भी नफ़रतें हैं उन सबको ख़त्म करके प्यार और मोहब्बत बन जाए और हम लोग एक दूसरे के घर पे आना जाना शुरू कर दें। आमीन सुम्मा आमीन। तो वैसे आज बहुत ही ज़्यादा ख़ास वीडियो है क्योंकि आज मैं अपनी ज़िंदगी के बहुत से राज़ आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और वो राज़ क्या हैं मैं आगे जाके आपको बताती हूँ। उससे पहले बता दूँ कि मैं यहाँ पर कर क्या रही हूँ। असल में रात का जो बचा हुआ सालन होता है हम उसी से ब्रेकफास्ट कर लेते हैं और फिर दोपहर में खाना खाते नहीं और फिर शाम में ही खाना खाते हैं। ये हमारी daily routine है। कभी कभार ऐसा होता है कि इवनिंग टाइम में हम लोग समोसे, नगेट्स वगैरह या फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह ये चीज़ें ले लेते हैं। बाकी जो है प्रॉपर जो दोपहर का खाना होता है वो बहुत कम खाया जाता है। या तो ऐसा होता है कि सुबह अगर मैंने बच्चों को बिस्किट्स या बॉयल एग दे दिया तो फिर हम लोग दोपहर का खाना खा लेते हैं, वरना आजकल जब से छुट्टियां हुई हैं तब से जो है हमारी यही रूटीन है कि 10-11 बजे ब्रेकफास्ट करना और उसके बाद रात का खाना शाम में 7-8 बजे तक हम खा लेते हैं। अच्छा, तो मैं आ जाती हूँ अपनी राज़ की तरफ। तो भाई आप लोगों ने मुझसे एक क्वेश्चन पूछा था, वैसे तो मैं अपना क्यू एंड ए जो है एक पूरी वीडियो बनाऊंगी, लेकिन एक क्वेश्चन था जो इसी वीडियो से रिलेट करता हुआ था, तो मैंने सोचा उसका जवाब आज की वीडियो में ही शेयर कर लिया जाए। तो भाई आप लोगों ने एक क्वेश्चन पूछा था कि आप ही क्या आप लोगों की फैमिली में इतनी छोटी उम्र में शादियां हो जाती हैं कि आपने 17 साल में शादी कर लिया, आपका जो है आईडी कार्ड भी नहीं बना था। तो भाई रीज़न ये था कि मेरे अंदर जो है ना मेरे अब्बू ने घोल घोल के घूंटी की तरह जो है ना हुब्बुल वतनी भर दी थी। और बचपन से जो अब्बू ने अपने किस्से और अब मेरे दादा के किस्से और ये सारी चीज़ें जो मुझे सुनाई ना, असल में मेरे जब दादा ज़िंदा थे तब तक मेरे अब्बू ने अपने बच्चों को गोद में नहीं लिया। पहले ज़माने में हुआ करता था कि अब्बू को भी भाईजान कहा जाता था और एक शर्म हया होती थी कि बच्चे पैदा होने के बाद भी वो लोग तो ये बात नहीं करते थे कि ये हमारे बच्चे हैं। तो बस आजकल तो वो बात नहीं रही, लेकिन पहले हुआ करता था ऐसा। तो बस मैं जब पैदा हुई तो मेरे दादा नहीं थे, तो इस वजह से जो है अब्बू ने बहुत दिल खोल के मुझे प्यार किया और अपने साथ साथ रखना, और जो भी अब्बू के ख्वाब थे कि मैं अपने बेटे को अपने पार्क में अपने साथ दौड़ाऊँ। और यहाँ तक मेरे साथ तो ऐसा भी हुआ है कि मैं मैट्रिक में थी और मैं अबाया मैंने पहना तो मुझे अब्बू जो है ना रोड पे हाथ पकड़ के और भागना शुरू कर देते और मैं हंसती थी। अब्बू लोग देखते हैं तो बोलते हैं बच्ची हो बच्ची बन के रहो। तो होता है कि जो आपको आपकी ज़हनियत के ऊपर डिपेंड करता है। आप अगर छोटे बच्चे को भी बड़ा समझने लग जाएँ तो वो वक्त से पहले बड़ा हो जाता है, और अगर आप छोटे बच्चे को बहुत छोटा ही समझें, चाहे वो कितना भी बड़ा हो जाए, तो वो बच्चा ही रहता है। तो मेरे साथ कुछ इसी तरह था कि मुझे अब्बू ने हमेशा बच्चा ही बना के रखा और मैं अभी तक मेरा जहन जो है ना बच्चों वाला ही है। और कल तो रज़ा ने भी मुझे बहुत डांटा है। <laughs> असल में हुआ कुछ इस तरह कि रास्ते में जितने भी फ़ौजी नज़र आते हैं ना, मैं उनको सल्यूट करते हुए जाती हूँ। तो रज़ा कह रहे पागल हो गई हो, बच्ची हो क्या, आराम से बैठो। तो बस ये होता है कि मेरे अंदर जो है ना हुब्बुल वतनी कुछ ज़्यादा ही है। जो नॉर्मल लोग होते हैं ना, मैं उनसे थोड़ा अलग हूँ, मैं स्पेशल चाइल्ड हूँ। <laughs> तो असल में ये है कि मुझे एयरफोर्स में जाने का बहुत शौक़ था और मैं नहीं जा सकी किसी रीज़न की वजह से। रीज़न क्या, वो पाकिस्तान के जो निज़ाम है उसकी वजह से। तो बस मैं नहीं जा सकी, ना एयरफोर्स में जा सकी, आर्मी नेवी में जाने की अब्बू ने इजाज़त नहीं दी। और एयरफोर्स के लिए तो अब्बू ने भी मेरे लिए बहुत मेहनत की थी, अब्बू मेरे साथ जाया करते थे, हम लोग बहुत कुछ किया और बहुत मेहनत की, लेकिन भाई मेरा नहीं हुआ सिलेक्शन। साफ़ बात है, निकम्मी थी शायद इसलिए नहीं हुआ या क्या थी, लेकिन निकम्मी इतनी नहीं थी माशाल्लाह से, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने जब सिर्फ पार्ट वन के एग्ज़ाम्स दिए थे फ़र्स्ट ईयर के, तो मुझे मैम ने जो है पूरा लेटर लिख के दिया था कि बहुत ब्राइट स्टूडेंट है और इनको आप जो है सिलेक्ट कर सकते हैं और माशाल्लाह से ये इंटर जो है बहुत अच्छे मार्क्स से क्लियर करेंगी। तो ये भी काबिलियत की निशानी है भाई, ऐसे कोई किसी मैडम मैडम लिख के नहीं दे देती। और मैं अपने स्कूल, अपने कॉलेज की जो है प्रॉक्टर भी थी, जिसकी वजह से मैंने बड़ी कोई अपनी दोस्तों को खोया है। और मैं बहुत ही स्ट्रिक्ट प्रॉक्टर थी, और अगर मैं फ़ौजी बनती ना तो वो भी बड़ी स्ट्रिक्ट बनती, लेकिन बस नसीब में नहीं था। कहते हैं ना, जिसको जितना नसीब में होता है उतना ही मिलता है। तो बस मुझे भी वही मिला जो मेरे नसीब में लिखा हुआ था। लेकिन हाँ, अब मेरी ख्वाहिश है कि मेरे बच्चे जो हैं वो एयरफोर्स में जाएं, नेवी में जाएं, आर्मी में जाएं, किसी भी फील्ड में जाएं, किसी भी आ, मतलब के मिलिट्री की फील्ड में जाएं और अपने मुल्क का नाम रोशन करें और परचम जो है ना वो लहराते हुए जाएं और मैं जो है ना परचम वाली गाड़ी में बैठूं अपने बेटे के साथ। तो ये मेरी ज़िंदगी की एक ख्वाहिश है, और चाहे मेरी बेटी के साथ बैठूं या बेटे के साथ बैठूं, और हो सकता है दामाद के साथ बैठ जाऊं, <laughs> लेकिन इंशाअल्लाह बैठूंगी ज़रूर। तो बस ये था मेरी ज़िंदगी का एक छोटा सा राज़ कि मैं जब भी किसी से मोहब्बत करती हूँ तो उसकी शिद्दत बहुत ज़्यादा होती है, चाहे मेरा पाकिस्तान हो या मेरी फैमिली हो या इन लॉज हो या फ्रेंड्स हो। लेकिन फिर एक्सपेक्टेशंस भी फिर मेरी इतनी हाई हो जाती हैं कि मैं सोचती हूँ कि बस अब मैंने इतना ज़्यादा इनके लिए किया है तो रिप्लाई में मुझे भी इतना ही मोहब्बत मिलनी चाहिए। लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं है आजकल के दौर में। अगर आप किसी के लिए नेकी करते हैं ना तो उसे भूल जाएं तो ही आपके लिए भलाई है, वरना अगर आप सोचेंगे कि मुझे रिप्लाई भी इतना ही अच्छा मिलेगा तो फिर आप जो है ना अपनी ही ज़ात को तकलीफ़ देंगे और आपको रिप्लाई या रिस्पॉन्स इतना अच्छा नहीं मिलता। तो बस यहाँ पर मैं लेकर आ गई बेड टी। वैसे हम ब्रेकफास्ट कर चुके हैं, उसके बाद हमने बेड टी ली है। तो बस हम लोग अपना ब्रेकफास्ट करेंगे और उसके बाद मैं बच्चों को रेडी करूँगी फोर्टीन अगस्त के लिए।
इधर देखो बच्चों, दिल दिल। बड़ी मम्मा क्या लगाया आपने यहाँ? क्या है ये?
स्टिकर।
क्या लगाया है? क्या है ये? चोट लग गई? फिर क्या हुआ है? बोलो दिल दिल पाकिस्तान। तो ये है हमारे पाकिस्तान का रोशन मुस्तकबिल और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे मुस्तकबिल का रोशन ही रखे, आमीन सुम आमीन। और यहाँ पर एक छोटी सी बात मैं कहना चाहूँगी कि जिस कौम की बेटियाँ नहीं पढ़ती वो कौम कभी आगे नहीं बढ़ती। तो अपनी बेटियों को ज़रूर एजुकेशन दिलवाएं क्योंकि पहला मदरसा माँ की गोद ही होता है। और बस यहाँ पर हम लोग जा रहे थे बाहर, अपनी मेरी जो खाला जानी है उनके घर पे मैंने सोचा कि हम लोग जाते हैं, लेकिन हमारे साथ हुआ क्या वो आगे जाके मैं बताती हूँ।
हम जा रहे हैं छः बजे। अच्छा छः बज गए जी। तो मेरा भी और चिकन का सूट है।
Happy Independence Day.
बंद कर। Happy Independence Day बच्चों बोलो।
तो माशाल्लाह से फोर्टीन अगस्त सेलिब्रेशन सब कर रहे हैं और अपने अपने तरीके से करते हैं। और देखें सब बाइकों पे जा रहे हैं, हम भी निकले। मेरा क्या है, मेरा मैका तो यहाँ पर है नहीं, तो बस ये होता है कि कभी नौशीन के घर पे, कभी जो मेरी खाला हैं उनके घर पे, इस तरह जाके और अपनी जो सेलिब्रेशंस होती हैं, जो फेस्टिवल्स होते हैं उनको मना लेती हूँ। ज़ाहिर सी बात है अब कराची जाना इतना ज़्यादा दूर बहुत मुश्किल हो जाता है, तो कराची तो नहीं जा सकते, बस यहीं घूम फिर लेते हैं। वैसे यहाँ।
भाई मेरी एक बात अपने दिल और दिमाग दोनों में बिठा लें कि कभी भी ज़िद करके कोई भी बात अपनी नहीं मनवाएं, वरना आप कभी भी खुश नहीं होते। तो रज़ा का दिल नहीं था कि मैं बाहर जाऊं क्योंकि हमारे घर में ही माशाल्लाह बहुत रौनक हो रही थी, सब जमा थे, ज़िया भाईजान भी कराची से आए हुए हैं और बहनें भी आ रही थी। लेकिन मेरा दिल हुआ कि नहीं, मुझे अपनी अम्मी की और अब्बू की बहुत याद आ रही थी। तो मैंने कहा कि एक होता है कि मैके वालों से किसी से आप मिल लें तो थोड़ी सी याद जो होती है वो थोड़ी कम हो जाती है। तो मैंने रज़ा से कहा कि नहीं प्लीज़ मुझे लेके चलो प्लीज़, या तो नौशीन के घर या खाला जानी के घर कहीं तो लेके चलो। तो रज़ा ने कहा अच्छा चलो चलते हैं। हम नौशीन के घर काफ़ी दूर था तो उन्होंने कहा कि नौशीन के नहीं जाते, मैं तुम्हें तुम्हारी खाला से मिलवा के ले आता हूँ। तो खाला भी माँ ही होती है, एक माँ की जो खुशबू होती है वो खाला के अंदर से आती है। तो बस मेरा ये होता है जब अम्मी याद आती हैं तो मैं खाला से मिल के आ जाती हूँ, तो बस मुझे बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर जब मैं गई हूँ तो मुझे पता चला कि मेरी खाला जो है वो मेरी बहन नौशीन के घर पे गई हुई हैं और मेरा इतना मूड ख़राब हुआ।
तो यहाँ पर मैं आप लोगों के एक और सवाल का जवाब भी देना चाहती हूँ जो मुझसे अक्सर पूछा जाता है कि आप ही कराची इतना दूर तो नहीं, फिर आप अपने मैके क्यों नहीं जाती, आप इतना कम क्यों जाती हो? ईद हो, बकरीद हो, कोई भी फेस्टिवल हो, आप अपने ससुराल में ही मनाती हो और जो भी आपकी बर्थडे हो या कुछ भी हो तो आपके ससुराल वाले ही नज़र आते हैं, ऐसा क्यों? तो बस मैं आप लोगों को यही कहूँगी कि जब मेरी शादी हुई थी, मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ कि रज़ा ने मुझसे एक बात कही थी कि मेहरीन, मैं अपने घर वालों के साथ ही सारी सेलिब्रेशंस करता हूँ, तो प्लीज़ तुम जो है इस बात को समझो। तो बस जब से फिर मेरे अब्बू ने भी ये परवरिश की थी मेरी कि बेटा शादी के बाद असल जो ज़िंदगी होती है वो ससुराल की होती है और आपको ससुराल वालों के साथ घुलना मिलना है और उनको तरजीह देनी है, ना कि मैके वालों को। क्योंकि जो लड़कियां अपने मैके को तरजीह देती हैं ज़्यादा और ससुराल वालों को रखती हैं पीछे, तो वो कभी भी अपना इज़्ज़त और मकाम नहीं पा सकती अपने शौहर की नज़रों में। तो बस इसी वजह से जो है मैंने इस बात को अपने ज़हन नशी कर लिया और मेरी जितनी भी सेलिब्रेशंस होती हैं, वैसे रज़ा बहुत ख्याल करते हैं माशाल्लाह से मेरा। रज़ा मुझे ईद हो, बकरीद हो, चाहे मेरे अम्मी अब्बू से नहीं मिलवाने लेके जाते, लेकिन हाँ नौशीन के पास मिलवाने ज़रूर लेके जाते हैं। और देखा जाए तो बहन का घर भी मैका ही होता है, तो मैं मैके जाती हूँ, ऐसी बात नहीं है कि मैं मैके नहीं जाती। तो आज आप लोगों के उम्मीद है इस सवाल का जवाब भी मिल गया होगा और दोबारा से मुझसे ये कोई सवाल नहीं करेगा कि आपकी क्या रीज़न है। तो बस आज आप लोगों को दोनों बातों के रीज़न मिल गए हैं, तो प्लीज़ ये क्वेश्चन आप दोबारा नहीं रिपीट कीजिएगा।
आप अगर बताओगी नहीं तो फिर मैं आपकी वीडियो बनाऊंगी। बताओ क्यों आप ऐसी, आप उदास हो के आके बैठी हो मेरे पास?
नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं हुआ भाई।
झूठ नहीं, मम्मा से झूठ नहीं बोलते, सच बता दो। इधर देखो, इधर देखो, कुछ तो हुआ है, किसी से नाराज़गी हो क्या आई हो?
कुछ नहीं। नहीं।
फिर
भाई कुछ भी नहीं हुआ।
मेरी गुड़िया, मैं पूरे तरीके से अब थक गई हैं और माशाल्लाह से शाम का वक्त है।
उम्मीद है आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, इससे मुझे मिलता है हौसला नेक्स्ट वीडियो बनाने का। और बस अल्लाह ताला से दुआ है कि आज का सूरज तो ढल गया, लेकिन आने वाला नया सूरज हमारे मुल्क के लिए रोशन हो। आमीन सुम्मा आमीन। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख़ास ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।